साप्ताहिक राशिफल the fourth of August to the tenth of August 2024। इस सप्ताह कोई विशेष ग्रहण का राशि परिवर्तन नहीं हो रहा है, परंतु चंद्रमा की गोचर से होने वाली युति का प्रभाव सभी राशियों को प्रभावित करेगा, जिससे कुछ राशियों को लाभ होता दिखाई दे रहा है तो कुछ राशि वालों को संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। यह सप्ताह आपके लिए कैसा रहेगा? वृश्चिक राशि का साप्ताहिक राशिफल 4 अगस्त से 10 अगस्त 2024। वृश्चिक राशि वालों के लिए दे सकता मिला जुला रहने वाला है। वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल आपके सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। मंगल गुरु के साथ युति आपको शुभ फल दे रही है, जिसे आपके ज्ञान की प्रशंसा चारों तरफ हो रही है। आपकी बुद्धि के निर्णय सब तरफ आपको सफलता दिलवाएंगे। आपके ग्यारहवें भाव में केतु का गोचर आपको उन्नति प्रदान कर रहा है, जिससे आपको धन धान्य की प्राप्ति की विशेष योग बन रहे हैं। आपके चतुर्थ भाव में शनि का गोचर आपको वहां प्राप्ति के योग बन रहा है। यह सप्ताह आपके लिए वहां प्राप्ति के लिए विशेष सफल लेकर आ रहा है। पंचम भाव में राहु की युति संतान की ओर से किसी प्रकार का अशुभ समाचार दे सकती है। बच्चों का परीक्षा में सफल न होना या उच्च शिक्षा में दाखिला न होना, इस तरह का समाचार प्राप्त हो सकता है। सप्तम भाव में गुरु मंगल की युति से जीवन साथी का सहयोग आपको लगातार मिल रहा है, आगे भी मिलता रहेगा, जिससे आपके मन में एक शांति का भाव बना रहेगा। नवम भाव में सूर्य मंगल की युति सप्ताह के आरंभ से बनी हुई है, जिससे आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, जो आपके सप्ताह आने तक बारहवीं भाव तक गोचर करेगी, जिससे आपको धन की प्राप्ति, रोजगार की प्राप्ति, विदेश यात्रा जैसी स्थितियां पैदा कर सकती हैं। रोजगार की तलाश कर रही युवाओं के लिए यह सप्ताह मिलजुला फल लेकर आ रहा है। आपके दशम भाव में बुध शुक्र की युति आपको व्यवसाय करने के लिए प्रेरित कर रही है। पार्टनरशिप में व्यापार ना करें, आपके लिए व्यापार करना शुभ रहेगा। गारमेंट्स और लिक्विड पेट्रोलियम से जुड़ा व्यापार कर सकते हैं। डिस्क्लेमर: इस लेख में दी गई किसी भी जानकारी की सटीकता या विश्वसनीयता की गारंटी नहीं है। विभिन्न माध्यमों जैसे ज्योतिषियों, पंचांग, मान्यताओं या फिर धर्मग्रंथों से संग्रहित कर ये जानकारियां आप तक पहुंचाई गई हैं। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। इसके सही और सिद्ध होने की प्रामाणिकता नहीं दे सकते हैं। इसके किसी भी तरह के उपयोग करने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह जरूर लें।